हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको SP tube YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बात करने वाले SSC GD constable admit card 2024 list जारी हो चुका है और आपका एडमिट कार्ड बहुत ही जल्द डाउनलोड होने वाला है उत्तर प्रदेश के लिए, ठीक है।
वाले।
और भी बाकी राज्यों का एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो गया है। अगर आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है तो आप कैसे डाउनलोड करेंगे, चलिए आपको वीडियो के माध्यम से बताते हैं।
तो
दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ आप तक पहुँचे तुरंत।
लीजिए।
तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप अपने किसी भी ब्राउज़र में ओपन हो जाएंगे और सर्च बॉक्स में आपको लिख लेना है सरकारी रिज़ल्ट, ठीक है। आप सरकारी रिज़ल्ट टाइप कर लीजिएगा और यहाँ पे देखिए आपका सरकारी रिज़ल्ट आ चुका है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट ओपन हो सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे एडमिट कार्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको SSC GD constable admit card 2024 जारी हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं कि आपको एग्ज़ाम डेट की बात करते हैं तो आपको फरवरी में एग्ज़ाम की होने की घोषणा किया गया था, तो आपका एग्ज़ाम अब शुरू हो गया है, ठीक है। तो आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे देखिए कैंडिडेट स्टेटस नेम, ठीक है, यहाँ पे आपको दे दिया गया है। एसएससी डाउनलोड लिंक यहाँ पे बहुत जल्द जारी होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपकी यहाँ पे उत्तर प्रदेश एंड बिहार का लिंक अवेलेबल सून अभी दिखा रहा है, तो आपको बहुत जल्द ही यहाँ पे उत्तर प्रदेश और बिहार का जीडी का एग्ज़ाम होने वाला है, तो आपको बहुत ही जल्द यहाँ पे डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन और देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड का यहाँ पे वही लिंक एक्टिव सून दिखा रहा है, तो बहुत ही जल्द यहाँ पे भी आपको डाउनलोड एडमिट कार्ड का मिल जाएगा लिंक, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ का भी वही हाल है, तो यहाँ पे आपको लिंक एक्टिव सून का ही ऑप्शन दिखाया जा रहा है। यहाँ पे भी आपको बहुत ही जल्द एक्टिव हो जाएगा कि एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हैं।
यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, झारखंड की एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक here पे क्लिक करके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आप हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश का भी एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। और यहाँ पे देखिए कर्नाटक, केरल यहाँ का भी शुरू हो गया है एडमिट कार्ड डाउनलोड होना, ठीक है। और आपको नीचे की तरफ आना है तो और भी बाकी राज्यों का एडमिट कार्ड जारी हो चुका है। आप यहाँ से क्लिक करके क्लिक here पे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना कर सकते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों इसी प्रकार से आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्ज़ाम डेट 20 तारीख दूसरा महीना 2024 टू सात तारीख तीसरा महीना 2024 तक आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और इसी डेट में आपको एग्ज़ाम देने होंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको स्टेटस दिखा दिया गया है, एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा इन डेट में, ठीक है। और आपको इसी डेट के अंतर में आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने एडमिट कार्ड का स्टेटस चेक कर सकते हैं और आप जानकारी पा सकते हैं। दोस्तों जैसे ही आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा मैं आपको अगली वीडियो में अपडेट दे दूंगा। तो आप अपने सरकारी रिजल्ट की वेबसाइट पे आके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके आप अपने एग्जाम सेंटर पे जाके आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।